यकिन मानिये दोस्तों, चाट कि इतनी टेस्टी रेसिपी और इतनी आसान रेसिपी कुछ हो ही नहीं सAKती नमस्कार दोस्तों, कुक विद पैशन में एक पर फिर आप सभी का स्वागत है आज हम ले कर आए हैं आलू चाट रेसिपी, तो चले शुरू करते हैं आलू चाट रेसिपी के लिए सबसे पहले हम बॉयल आलू को इस तरह से तेल में तल लेंगे यह हमने बड़े बड़े आकार में इसको काट लिये हैं तो इन्हें अच्छे से तलेंगे फ्लेम को आप मेडियम टू लो पर ही रखिएगा फ्लेम अगर हाई करेंगे तो गोल्डेन ब्राउन होतो जाएंगे पर क्रिस्प नहीं बनेंगे जब तक आलू तले जा रहे हैं हम बना लेते हरी चटनी यहाँ पे हमने मुली के पत्ते लिए हैं साती धनिया पत्ती और यह लिया है काला नमक, अमचूर पाउडर और हरी मिर्च और साती लिया है लहसुन हरी मिर्च आपने स्वाद अनुसार ले लिजेगा और अब हम लेंगे एक मिक्सर जार और उसमें डाल देंगे इस तरह से सभी चीजों को दोस्तों जब आप आलू को उबा लिए तो उसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजे ऐसा करने से जो आलू में एक मीठा पन होता है न वह खतम हो जाता है और आलू का स्वाद भी काफी बढ़ जाता है तो यह आज की टिप थी और यह देखे सारी चीजों को हमने मिक्सर जार में डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से पीस लेंगे आप थोड़ा थोड़ा पानी स्तवाल कीजेगा और इसे बढ़िया सा पीस लीजेगा और यहाँ पर आलू भी अच्छे क्रिस्प बन गया है बिल्कुल बढ़िया सा कलर आ गया है तो अब हम इने एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेते हैं आलू कितने क्रिश्व बने हैं या आप इसकी आवाज सुनकर ही समझ सकते हैं तो चलिए इसे हम प्लेट में ट्रास्फर कर लेते हैं और अब हम लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और इसमें आलू को डाल देंगी और अब हम साथ में लेंगे हरी चटनी यहाँ पर मैंने दो चमच हरी चटनी ली है एक चमच चाट पाउडर साथ ही मिलाएं एक चमच इमली का चटनी और यहाँ पर हमने कुछ कटी हुई हरी मिर्च ले ली है अगर आप डालना चाहें तो डालें अन्यता यह टोटली आप्शनल है और अब हम इन सब को कर लेंगे अच्छे से मिक्स और यह हो गए है मिक्स तो अब हम सर्विंग बॉल में आलों को निकाल लेते हैं और इसी के उपर से हमने डाल दिया है प्याज के कुछ टुकड़े और साथ ही डाले हैं मूली के लच्छे और अनार के दाने आप अपने मन पसंद तरीके से इसे सजा सकते हैं और यह हमने हरी चत्नी कुछ डाल दी हैं और इसी के साथ हम थोड़ी सी उपर से इमली की चत्नी भी मिला देंगे और इस तरह से यह बहुत ही टेस्टी सा आलू का चाट बनकर हो जाता है तयार तो आप इसे जरूर ट्राइ करें यह बहुत ही टेस्टी बनता है और मेरे दोस्तों आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही हैं अच्छी लग रही है तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, बेल आइकन को प्रेस कर लीजे, अगर वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो इन्हें लाइक और शेयर कीजे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक रखें आप लोग अपना खयाल नमस्कार